हाई विल्कम टू स्मार्ट सापोर्डेम हिंदी अज का टोपिक है आप एक यूट्यूब पे वीडियो आपलोड कैसे करेंगे ठीक है और भी आपका इंटर्नेस के स्पीड का अंदर से दो से तीन मिनिट में हो जाएगा ठीक है चले शुरू करते हैं सबसे पहले आपका फिबरेट बावजर ओपन कीजिए उसके बाद आपको आपका यूट्यूब का पेज में जाना पड़ेगा उसके बाद आप देख सकते हैं यह जो अपलोड का आइकॉन है इस पर क्लिक करना काने के बाद अब देक सकते हैं जो तरीका है वह है यूट्यूप ult the अब देख सकते है उसपर क्लिक करके भी यह का सकते है यह पेजरूदिंग हो रहा है आभी इस लोडिंग हो गया अब देख सकते हैं यह अपर प्लिका है steel to select file to upload इस पर क्लिक करेंगे तो अब देख सकते हैं यहाँ पर हमारा computer का page खुला उस पर से हम जो भी select करना है file उसको select करके ओपन पर क्लिक कर देना है अब हम यह नहीं चाहते तो आप cross कर दिया दूसरा वाला तरीका जो है आपका file खुली है उसके बाद जो file आप upload करना चाहते है उसको drag कीजिए उसको drag करके आपका browser में आजिए और देखिए यहाँ पर ले आते लिखा हुआ और drag and drop video file बस यह जो option है इस पर just चाहर दी इसको वीडियो को छोड़ दीजिए अब देख सकते हैं अभी upload starting हो गया ठीक है आपको हमारा internet speed slow है तो इसलिए after आपको हमको देखा रहा है कि two minutes लेगेगा ठीक है उसके बाद आप advanced setting में चले जाई है उसके बाद आपका date today पे click कर दीजिए जीतना वी date है तो select हो जाएगा उसके बाद आप category choose कर लिजिए यह है क्या यह है अब जिसके बार में video बना रहा है उसका category दीजिए यह मेरा दूसरा channel है इसलिए है यह science and technology के लिए है तो हमने choose कर लिजिए कर लिया उसके बाद आप location select कर सकते है नहीं तो आप basic settings में जो है basic info यानि आपका basic information जो है यह पर आपको बहुत सारी टूल दिख रहा है यह हम नेक्स वीडियो में बताएंगे यह क्या है यह एक टूल है जो SEO है यूट्यूब SEO के लिए best है इसको गार में हम दूसरा वीडियो में बता देंगे अप अप प्लेलिस्ट में यह video select करना चाहते है तो playlist में select कर सकते है यह जो playlist है आप देख सकते है आपको कोई भी playlist नहीं है तो create कर सकते है आप uploading हो रहा है हमारा video उसका basic info के बाद है translation यानि आपका जो भी language है आप select करना चाहते है जो video का अब यह अब आपका विडियो जो है अब यहां पर लगा सकते है ठीक है आप देख सकते हैं processing done अब हम publish जो button है इस पर click कर देंगे यह publish हो जाएगा आप देख सकते हैं यह publish हो गया तो अब जो यह link है यह इस आप देख सकते हैं यह जो click करने के बाद आपको video देख जाएगा आपको कोई भी changes करना है return to editing पर click करके आप कोई भी changes यह पर कर सकते हैं यह changes करने के बाद save change में click कर देना है यह तो यह आपका अब रहाएगा करफ दो करना है आपकोBO